Hi, my name is Randhir. मेरा नाम रणधीर है और मैं आपसे Sales की बात करने वाला हूं। एक काम कीजिए, एक छोटा सा गूगल सर्च करके देखिए how to increase sales. Simple topic है। नाउ जब आप सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा 400 करोड़ से भी ज़्यादा रिजल्ट्स। सिर्फ आप वीडियोस अगर देखेंगे तो आपको 4 करोड़ से ज़्यादा वीडियो सिर्फ इस सब्जेक्ट के ऊपर में मिलेंगे कि सेल कैसे बढ़ाई जाए। अब सवाल यह है कि इतना नॉलेज अवेलेबल है, इतना ज्ञान अवेलेबल है, फिर सेल बढ़ती क्यों नहीं है? सेल नहीं बढ़ती है उसका कारण है तीन मिस्टेक, जिनको आप Deadly Mistakes कह सकते हैं। ये मिस्टेक हम लोग रोज करते हैं। If you are running a business, चाहे आप ऑनलाइन बिजनेस में हो, चाहे आप एफिलिएट मार्केटर हो, चाहे आप ई कॉमर्स का काम कर रहे हो या कोई प्रोडक्ट बेच रहे हो, आपकी कपड़े की दुकान है, आपका रेस्टोरेंट है, आप किसी भी फील्ड में हो, डज नॉट मैटर। ये तीन Deadly मिस्टेक हैं जो आप रोज करते हैं। इस तीन Deadly Mistakes की वजह से आपकी सेल बढ़ती नहीं है, आप हमेशा स्ट्रगल करते रह जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको पता नहीं है कि यह गलत है। मजे की बात यह है कि आपको ऑलरेडी पता है यह गलत है, फिर भी आप करते हैं। सो, मैं आपको बताने वाला हूं वो तीन Deadly Mistakes क्या हैं। आप अगर सिर्फ उनको अवॉइड कर दें तो आपकी सेल एक अलग ही लेवल पे चली जाएगी। तो आइए मेरे साथ चलते हैं, देखते हैं वो तीन Deadly Mistakes क्या हैं। सबसे पहला मिस्टेक, हम लोग क्या सोचते हैं, I run the ad, now sales will happen automatically. मतलब मैंने ऐड चला दी, Sales हो जाएगी। वो ऐड चाहे फेसबुक पे ऐड चलाना हुआ या गूगल पे ऐड चलाना हुआ, न्यूज़पेपर में ऐड देना हुआ, पैम्पलेट छपवा करके न्यूज़पेपर के अंदर इंसर्ट करके हमने बंटवाए, कुछ भी किया, हम क्या सोचते हैं, ऐड कर दिया तो सेल तो होनी ही होनी है। माय डियर फ्रेंड्स, ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? ये सबसे पहली Deadly मिस्टेक है। वी बिलीव ऐड कर दिया ना, अब सेल हो जाएगी। क्यों नहीं होती है? उसका कारण मैं आपको समझाता हूं। नहीं होने का कारण है, हमारे दिमाग में बचपन से बताया जाता है हमें, it is part of our upbringing that don't talk to strangers. बत्ती जली, we don't want to do business with strangers. जब आप ऐड करते हैं तो आपका ध्यान किस पे होता है? फेसबुक ऐड का एग्जाम्पल लेते हैं। जब आपने डिसाइड किया कि मुझे फेसबुक ऐड करना है तो आप क्या करते हैं? आप सीधा-सीधा सबसे अच्छा वाला ऐड टेम्पलेट ढूंढते हैं, सबसे अच्छा वाला लैंडिंग पेज बनाते हैं, तरह-तरह के टूल्स लेके आते हैं कि ये वाला वीडियो जाएगा, उसमें ये क्रिएटिव होगा, उसका ऐसा लैंडिंग पेज होगा, ये इंटीग्रेशन होगा, इधर पेमेंट गेटवे आएगा।
या तो आप खुद सीख लेते हैं सब कुछ, या आपको एक एजेंसी हेल्प करती है ये सारी चीज़ें कोऑर्डिनेट करने में। ये सब करने के बाद you start doing a Facebook ad कि ये मेरा क्रिएटिव है, ये मेरा वीडियो है, now I have given the best of what I have, now sales should happen. अब Sales होनी चाहिए, पर Sales होती नहीं है। एजेंसी आपको क्या बताती है, सर जी आपका वीडियो था, एक दिन में दस हज़ार रीच हो गई, बीस हज़ार रीच हो गई, उसमें से इतने लोगों ने उसको देखा, इतने लोगों ने उसके लिंक को क्लिक किया, इतने लोग आपके लैंडिंग पेज पे पहुंचे, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है। आप बड़े खुश होते हैं। अगर आप खुद से कर रहे हैं तो आप हर दो घंटे पे ये चेक करते रहते हैं, कितनी रीच बढ़ी, कितने पैसे लगे, क्या हुआ, कितना लिंक क्लिक हुआ, लिंक क्लिक होने के बाद क्या हुआ, सी टी आर परसेंटेज कितना है, सी पी सी कितना आ रहा है मेरा, ये सारी मैट्रिक्स हम लोग मेजरमेंट करना शुरू कर देते हैं। बट सर और मैडम प्लीज अंडरस्टैंड, Sales इनका नाम नहीं है। Sales is not all about landing pages, your templates, your graphics, your you know static ad, video ad and everything. आप बेच किसको रहे हैं? जिन लोगों ने आपका एड देखा है, आप स्ट्रेंजर हैं उनके लिए, प्लीज अंडरस्टैंड दैट। आप खुद एक स्ट्रेंजर से बिजनेस करेंगे क्या? नहीं करेंगे। You want to check the credibility. You are very comfortable in doing business with people you know. सबसे बड़ा गैप, सबसे बड़ा Deadly Mistake, जब कभी भी आप ऐड करते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, आप स्ट्रेंजर से बात कर रहे होते हैं इस उम्मीद में कि स्ट्रेंजर आपसे इंप्रेस हो जाएगा और आपका सामान खरीद लेगा, पर ऐसा नहीं होता है। आप स्ट्रगल करते रहते हैं, आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। ये थी आपकी सबसे पहली Deadly Mistake. अब आते हैं दूसरी गलती पे। दूसरी गलती क्या होती है? हमारे दिमाग में एक ख्याल होता है, if the offer is good anything can be sold. मतलब कैसा भी सामान हो, एक बढ़िया सा ऑफर लगाओ, बिक जाएगा। अगर आप कमोडिटी बेच रहे हैं तब तो यह बात सही है कुछ हद तक, पर अगर आप ब्रांड बनाना चाहते हैं तो यह बात बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? और इसका अंदाजा आपको हो जाएगा जैसे ही आप बिजनेस में थोड़े समय तक चलेंगे, आपको मालूम पड़ जाएगा ये बहुत ही शॉर्ट टर्म स्ट्रैटेजी है, इससे काम होता नहीं है। क्यों नहीं होता है मैं आपको बताता हूं। फनल पता है ना, कस्टमर फनल नहीं पता? गूगल कीजिए, पता कीजिए, उसके बगैर Sales चलेगी कैसे? कस्टमर फनल में सबसे नीचे का पोर्शन होता है, वो पॉइंट होता है परचेज का। अवेयरनेस से शुरू होता है, अवेयरनेस होता है, कंसिडरेशन होता है, प्रोस्पेक्टिंग होता है, ढेर सारे स्टेजेस होते हैं। लास्ट में आता है परचेज। जिसको आप ऑफर दे रहे हैं, आप किसको ऑफर दे रहे हैं? जो लास्ट पॉइंट पे है, जो परचेज करने वाला है अभी।
इस समय तक उसने मन बना लिया है कि मुझे ए बी सी तीनों में से किसी से यह सामान लेना है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे घर में कोई फर्नीचर का काम करवाना है, मैंने बहुतों से बात की, कुल मिला के मुझे तीन लोग अच्छे लगे, ए बी और सी। तीनों के रेट भी ठीक हैं, क्वालिटी भी ओके है, कहते हैं एक महीने के अंदर करके दे देंगे। सो, अब मैं इस पॉइंट पे पहुंचा हूं जहां पे ए बी सी किसी से एक को चुनना है मुझे। इस समय क्या होता है, तीनों में से कोई भी एक एक ट्रिगर दे देता है मुझे। वो ट्रिगर ऐसा होता है जो मेरा डिसीजन फाइनली परचेज का बना देता है। ट्रिगर क्या होता है, किसी ने कहा टेन परसेंट डिस्काउंट ऑफर है, मैं हो गया अच्छा ठीक है चलो टेन परसेंट डिस्काउंट पे काम कर लेते हैं। किसी ने कहा कि वो आपने एक रूम की बात की थी ना, उसके साथ मैं आपका एक शू रैक भी अलग से बना दूंगा, एक आपका स्टडी टेबल आपको अलग से करके दे दूंगा उसी रेट में, वैल्यू एडिशन ऑफर है, मैं उसकी तरफ हो लिया। किसी ने कहा मैंने एक महीने आपको कोट किया था लेकिन एक महीने में नहीं, मैं बीस दिन में ही करके दे दूंगा आपको, ऑफर है। पहली बात तो ऑफर सिर्फ पैसों से ही होती नहीं है, ऑफर होती है वैल्यू एडिशन की। वो वैल्यू एडिशन आप टाइम से देखो, आप पैसों से देखो, आप क्वांटम ऑफ वर्क से देखो, आप किसी भी एंगल से देख सकते हो। बट द पॉइंट इज, इस समय कोई एक्स आदमी चौथा आ गया मेरे पास जो बोले कि हाँ साहब ये फर्नीचर मैं ऐसे में बनाऊंगा, मेरी ये क्वालिटी है, मेरा वहां पे प्रोडक्शन है, मेरी टीम इतनी बड़ी है, मैं एक्स की तरफ देखूंगा भी नहीं। वो भले मुझे फिफ्टी परसेंट ऑफर दे दे, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट कर दे, कोई फर्क नहीं पड़ता, चुनूंगा तो मैं ए बी सी में से ही किसी को। सो, ऐसा नहीं है कि आपने ऑफर दे दिया और माल बिक जाएगा, नहीं होगा ऐसा। ब्रांड बनाना चाह रहे हैं तो बिल्कुल नहीं होगा। जितने आप लोग अमेजॉन पे काम करते हैं, फ्लिपकार्ट पे कर रहे हैं, स्विगी पे कर रहे हैं, जोमैटो पे कर रहे हैं, भूल जाइए इस आदत को, Deadly Mistake है ये। ये था हमारा सेकेंड Deadly Mistake. तीसरा क्या है? तीसरा भी एक वन लाइनर है, I will tell you. Sales जब आप हमेशा करने जाते हो, जब आप बात कर रहे हो किसी से, customers don't buy from you always, right? But rule क्या, Deadly Mistake क्या होती है? Rejection is equal to insult. Sales में जैसे ही रिजेक्शन मिली, आप इंसल्टेड फील करते हो, आपको लगता है दिस गाय, मैं इससे बात ही नहीं करना, मुझे, मेरे को इससे कोई रिलेशन नहीं रखना, कोई कम्युनिकेशन नहीं करना, कुछ नहीं करना, भाड़ में जाओ। इस तरीके से हम कस्टमर को ट्रीट करते हैं, प्रोस्पेक्ट को। कस्टमर हुआ नहीं है, पे करता तो कस्टमर हो जाता, पर पे किया नहीं है, सो अभी तक वो प्रोस्पेक्ट है। क्या आप जानते हैं अगर आपके फनल में सौ प्रोस्पेक्ट हैं, if you have hundred prospects in your funnel, सिर्फ तीन लोग आपसे सामान खरीदेंगे, you get conversion of three percent. अब सेल जिनकी नहीं हुई, जो नाइंटी सेवन लोग बच गए जिन्होंने कुछ भी नहीं खरीदा, They may think you are good, next time खरीदेंगे। दे मे थिंक इस बार थोड़ा प्राइस ज्यादा था आपका, अगली बार अगर अच्छी डील हुई, अच्छा प्राइस हुआ तो पक्का लेंगे। या इस बार परचेज डिसीजन ही पोस्टपोन हो गया, मुझे अभी चाहिए नहीं, दो महीने बाद खरीदूंगा, उस समय देखा। कुछ परसेंटेज होंगे जो ये समझेंगे कि ये वेंडर तो बिल्कुल बेकार है, मुझे इसके साथ कोई बिजनेस नहीं करना है। एक माइनॉरिटी परसेंटेज है जो आपको चार बातें सुना के भी गए होंगे शायद, या तो इलेक्ट्रॉनिकली या face to face, depending upon where are you working. लेकिन हम क्या सोचते हैं, ये जो 97 रिजेक्शन मुझे मिले ना, इसका मतलब है ये 97 इंसल्ट है। सो इस 97 से हम कभी कोई कम्युनिकेशन करते ही नहीं है। मजे की बात बताऊं, अगर आप प्रॉपर फॉलो अप करो, फेलियर कॉज एनालिसिस करो, उनके साथ कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करो और उनके साथ एंगेजमेंट कायम रखो, आउट ऑफ दिस 97, 48% कन्वर्ट होंगे आपके। थोड़ा थिक स्किन बनना पड़ेगा, you know, happy new year, happy Diwali करते रहना पड़ेगा, समय समय पे थोड़ा वैल्यू एडिशन, थोड़ा कम्युनिकेशन करते रहना पड़ेगा। पर अगर किया तो 97 में से 48% कन्वर्ट होगा। और ये 48% का मतलब क्या हुआ, जो 3% आपकी सेल हुई थी ना, उसका 15 गुना, 15 टाइम्स। पेशेंस है ये करने के लिए। हम तो मान के बैठे हैं rejection is equal to insult, हम नहीं बात करते उससे, ऐसे काम नहीं होता बिजनेस में। सो ये तीन Deadly Mistakes हैं जो हमें पता है कि गलती है। आप बताओ, इसमें से कोई भी चीज ऐसी थी क्या जो आपको पता नहीं थी, फिर भी ये गलती करते थे रेगुलर बेसिस पे? इन्हीं सब चीजों को देखते हुए मैंने एक workshop ऑर्गेनाइज किया है, जहां मैं आपको बताता हूं सिस्टमैटिक तरीके से कि ये जो तीन Deadly मिस्टेक हैं इससे बाहर कैसे आए, how do you avoid doing these three deadly mistakes. उसके साथ साथ एक सिस्टम की बात करूंगा मैं, चार पॉइंट्स बताऊंगा एक सिस्टम बनाने के लिए जो आपको आपके Sales का सिस्टम डिजाइन करने में मदद करेगा। आपके Sales का सिस्टम अगर एग्जिस्टिंग है तो उसको ये Turbo-charged कर देगा, क्योंकि अगर सिस्टम नहीं बनाया और उसको प्रैक्टिस नहीं किया तो आपको प्रेडिक्टेबल रिजल्ट नहीं आएंगे। सो सिस्टम तो बनाना जरूरी है। तो मैं चार पॉइंट बताऊंगा जो सिस्टम बनाने में मदद करेगा आपको। नीचे दिया हुआ है लिंक, डिटेल्स हैं सारी अंदर, एक बार आके देखिए, क्या पता सेल आपकी अलग लेवल पे पहुंच जाए अगली बार जब मिले तो। Right, good luck, take care.